नमस्कार दूरदर्शन यादगीरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस नई प्रस्तुती में मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेचा आप सब का तहे दिल से स्वागत करती हूँ जब भी हम कोई नया काम करते हैं किसी से जब हम मिलते हैं हम हमेशा भगवान को याद करते हैं बड़ो ने भी कहा है कोई भी काम शुरू करने से पहले किसी से भी जब आप मिलते हैं तो आप कैसे किसी का स्वागत करते हैं कैसे किसी से आप मिलते हैं आप बोलते हैं राधे र जैनती यानि कि जैन धरम को मानने वाले 24 वे तिर्थनकर जो उनके भगवान है उनका जनम दिन तो जैन जब एक दूसरे से मिलते हैं वो कहते हैं जै जिनेंदर इसलिए आज हम अपने कारेकरम की शुरूआत करने जा रहे हैं आप सब का अभिनंदन करते हुए ये कहते हुए जै जिनेंदर आज हम बात करने जा रहे हैं महावीर जैनती के बारे में जैसे मैंने बताया जैन धरम के 24 वे तिर्थनकर महावीर भगवान महावीर स्वामी जिने हम वर्दमान के नाम से भी जानते हैं उनका जनम दिन है आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे स्टूडियो मे हमारे एक्सपर्ट निर्मला बैद जी से जो की एक जैन परिवार से हैं, जैन धरम की फिलोसिफी उनकी प्रिंसिपल से बच्चपन से ही ये जुड़ी हुई है, महावीर स्वामी की प्रती उनका जो प्रेम है, उनकी जो विचार धाराएं हैं, उन्हें जनता तक आम लोगों तक पहुचाने की उनकी ये जो कोशिश रही है, कई सालों से वो इस कारी से जूरी रही है, स्कूल जाती है, पाटशाल आये जाती है, और आज की जो युवा पीडी है, जैन धरम की ये फिलोसिफी से उन्हें रूबरू कराती है, बच्चों में ये प्रिंसिपल्स हम किस तर राजय जिनेंदर, महावीर जैनती की आपको बह। शुबकामना है, हमें ये बताइये कि महावीर स्वामी की जैन धरम में क्या मान्यता है, 24 तिर्थन कर है वो जैन धरम के, तो उनकी क्या मान्यता है और किस तरह से मावीर स्वामी का जैन धर्म के प्रती क्योंकि वो 24 वे है नॉमली हम पहले दूसरे तीर्थनकर की ज्यादा करते हैं क्योंकि वो पहले होते हैं बट ये आखरी 24 वे तीर्थनकर हैं तो किस तरह से मावीर स्वामी की जैन धर्म में मान्यता है आज हमें अध्यात्म जगत के महान दिवा कर कि एक एक रश्मिको सहस्त्र नमन भगवान महावीर की पावमन पर्व महावीर जैन्ति के अवसर पर महावीर वानी सुनने वाले श्रोताओं को हमारा भाव भरा जय जिनन्त्र तर्योदशी का दिवस था शुकलपक्ष अभिराम तब आये आलोक बन जन्जीवन विश्राम कस्तुरी गिसने को सहन नहीं कर पाती यदि वहे अपने गर्शन से परिमल को प्रश्ट पुटित नहीं करती अगर बती अपनी सुर्वे से पूरे वातावरन को वाई मंडल को सुर्वे नहीं कर पाती यदि उसे अगनिस नान मानने नहीं होता सोना भी अगनिवे तपकर ही चमकता है हमारी ये दुनिया संगर्ष और ताप की दुनिया है तो जो व्यक्ति इस संगर्ष और ताप में उसको सैन करता है वो व्यक्तित्व चमकता है आगे बढ़ता है बगवान महावीर एसे ही थे बगवान महावीर ने अपने उच्च कोटी की साधरा से लक्ष को प्रप्त किया और वे बगवान स्वेम संबुद थे आये जो कभी आया धरा पर राजकुल की शान लेकर साधना कर वह गया था विश्व का ही त्राण बनकर इसा पूर्वे पांसो निन्यान में का समय है राजा सिद्दार्थ के घर पर घर आंगन में चोबीस में तिर्थंक प्रवुका जनम होने वाला है उत्रा भालकुनी नक्षत्र चेत्र सुकला तर्योदसी मद्धेरात्र की बेला महारानी त्रिश्ला देवी ने सुख पूर्वक एक दिब्व शिशु को जनम दिया उस समय इतियास कहता है कि सभी ग्रह उच्च स्थिती पर थे वैसे समय था सुख शकुनों की भर मार थी एसे समय में भगवान महावीर का जनम हुआ और देव देवियों धर्ति पर आई तो उनसे धर्ति पर महा प्रकाश हो गया और स्वेम इंद्र ने एक सो आठ अमरत कल्सों से भगवान का जनमोत्सों मनाया चिस से ही नामकरण भी भहुत धूम दाम से मनाया गया जिस समय दिब्य शिशू गर्व में था तो एश्वरी और धन धन्य की रजे में बहुत प्रद्दी हुई इस प्रद्दी के अरुसार उनका नाम वर्दमान रखा गया अब आगे वो बगवान महावीर और ग्यातपुत्र के नाम से भी प्रशिद हुए है बगवान महावीर ने अपनी साधना काल में बहुत कष्टों का सामना किया है और उनको सबको संभाव से सायन किया है कहते हैं कि तेवी स्थिर्थंगरों के कष्ट एक तरफ और बगवान महावीर की कष्ट एक तरफ कितना कष्ट उन्होंने संभाव से सायन करके अपनी कर्म निर्जा करके मुक्ति को प्राप्त हुए हैं एक रात्री में संगम नामक देव ने बीस मारानांतिक कष्ट दिये और बगवान ने सब कुछ संभाव से सहन किया इतना ही नहीं एक चंड कोशिक सर्प ने बगवान के पेरों पर भीशन डंक मारे सब को संभाव पुरक सहन किया एक पर भगवान महावीर कनक्खल आश्रम से उत्तरवाचाल की तरफ उसी मार्क से जा रहे थे तो गवालों ने देखा और वो दोड़े दोड़े आये हैं प्रभू आप इधर किधर जा रहे हो ये रास्ता बहुत खतरनाक है यहां पर शरप एचंड कोशिक शरप उसका बहुत खतरा है एसा विश्दर शरप है कि उसका दृष्टी पात पढ़ते ही आदमी भश्म हो जाता है पर भगवान कहां सुनने वाले वो जीवन और मृत्व से उपर उठ गए थे अपनी आत्म में धियान में लीट थे वो वो आगे बढ़ते चले गए और वहां पर उनने एक खड़ी मुद्रा में धियान में लीं हो गए अब वो असरप वहां रहता था वो फुरा आश्रम गोम करके वहां पर आया आकर उसने देखा एक आदमी या मेरे कौन वहां पर कोई आता नहीं था डर के हमारे, तो उसका क्रोध भवक उठा बहुत क्रोधीत हुआ हुआ, और अपनी एकांथ को अपना उसको देखा, मेरी एकांथ को ये खलित कर रहा है, तो उसे भी उसको बहुत दुख हुआ, अब उसने अपना फन उठाया, और सुरे के तरफ विश की धारा बहे चली, इतना इनी पूरा वाई मंडल विश युक्त बन गया, वगवान मावीर पे कोई भी आँच नहीं आई, वो तो उस विशाल विश के समुद्र में, अमरत की भांती अडोल खड़े रहे, उन्होंने अपनी ए पलक दृष्टी से प्रेम की धा बहाने लगे, और अब प्रेम और द्वेश का, विश और अमरत का द्वन्द शुरू हो गया, अब दृष्टी फेंकने से एक बार से कुछ भी नहीं हुआ, तो विश दर का और क्रोध भव का उसने दूसरी बार विश की दृष्टी फेंकी, तीसरी बार विश युक्त कुछ भी नहीं हुआ, अब पारा उसका बढ़ता गया, उसने बगवान के पेरों पर डंक मारा, डंक मारा तो उनके रक्त की धारा बह चली, उसने उस रक्त को चुसा विश दरने, अरी ये रक्त का ये तो दूद है, अब वो और श्मस जिसमें पड़ गया, क्योंकि चंड कोशी के साथ ऐसा पहली बार हुआ था, अब उसने दूसरी बार डंक मारा, तीसरी बार डंक मारा, बगवान को कोई भी आँच नहीं आया, उसने सुचा ये तो दूद है रक्त है इने, अब और ज्यादा लास्ट उसने हतियार रूज किया, कि बगवान के चारों तरफ कटेटा मारा, बगवान को हिला नहीं सकता, वो तो अडोल खड़े थे, अब उसका अभिमान चूर चूर हो गया, उसका घमड चूर चूर हो गया, और क्रोध भी शांत हो गया, उसका दिल बदलने लगा, अब बगवान अपना ध्यान पूरा किया, पूरा करके उन्होंने कि तुम शांत हो जाओ, तुम एक विनित द्रश्य, सिस्थे के बानती, मेरे पेरों के पास पड़े हो, अब इस क्रोध की केंचुरी को उतार कर फेंग दो, क्रोध के कारण ही तुम इस्थिर बने हो, अब आगे उनका पूरा भव में आपको पताती हूं, जी, बगवान मह पावीर ने चंड कोशिक को पूरो जनम बताना शुरू कर दिया, उन्हें ने कहा कि पिछले जनम में तुम एक तपस्वी सादू थे, तुम्हारे पेरों से एक मेंड़क मर गया, अब तुम्हारे शिष्या ने नुराद किया, कि गुरुदेव आपके सादू दंड लेना सादू तुम पांच मावर धारी होते हैं तो उसने कहा कि भाई गुरुदेव आप प्रयाश्चित ले लीजिए, नहीं सुना, अंसुना कर दिया, अब उस बात को बार बार रिपीट करने लगा, तो तुम पुरुद होकर उसके पिछे दोड़े, पिछे दोड़े तो एक खंबा बीच में उसे तुमारा सिर टकराया, सिर फट गया और तुम वहीं पर धारासाई हो गए, और वहां पर से तुम इस आस्रम के अंदर एक तपस्वियों के कूलपती बने है, तपस्वि थे, उनका पूरा जिमा तुमारे पर थे, तुम एक वहां के कूल अदिक्ष ब कर दिया, जब तुम को ग्यात हुआ कि मेरे आस्रम से फल फूल तोड़े जा रहे हैं, तो तुम क्रोधित होकर उन राजकुमारों के पिछे दोड़े, तुमारे हाथ में कुलाडी थे, तो तुम ने क्या किया, चलते चलते तुमारा पेर फिसला और गड़े में गिर गए, गड़े में गिरने से तुमारी कुलाडी नहीं तुमारी जान ले ली, वहाँ पर तुम कतम हो गए, वहाँ से तुम इस चंड कोशिक सरब के रूप में विस्तर के रूप में बने हो, और तुमारा क्रोध के कारण तुमारा नामी चंड कोशिक रख दिया गया था, अब तो समझो विस्तर, तुमने कितने पूरो जनम में, कितने ख्रोध के कारण, कितने फल को भुगता है, अब तुम इस ख्रोध की कंचुली को उतार कर फैंक दो, और शांत हो जाओ, अब तो चंड कोसी को घ्ञान हो गया, इतना सुनते सुनते, उसको पूरो जनम की सारी गटनाए, एक पिक्चर की तरह उसको देखने लगई, देखते देखते उसका दिल बदल गया, हरदे बदल गया, और उसके भावधारा में सब जीव समान है, ऐसे बीज उसके अंकूरित हो गए, अब चंड कोशिक वहाँ एकदम शांत बेठा था, बगवान माहवीर वहाँ पर पंद्र दिन तक उन्होंने उप्वास किया, न अन खाया न पानी पिया भगवान ने, तो वही तपश्या चंड कोशिक ने शुरू करती, उसने भी कुछ भी ने खाया, क्योंकि उसको ज्ञान हो चुका था, तो उसने वहाँ पर उस पंद्र दिन के दोरान, चेत्री अमावश्या चेत्री अमावश्या के दिन, चंड कोशिक वहाँ पर मृत्यू हो गई, वह सद्गति को प्रत हुआ, तो भगवान महावीर वहाँ से रवान होने वाले थे, कि एक चंड कोशिक सामका उन्होंने किस तरह उद्दार किया, इसे भगवान महावीर ने अन्यों का उद्दार क हैं, मैंने आपको सिर्फ यह एक ही बात बताई है, अब चंड कोशिक भगवान के वहाँ से दूर निकल गए, चंड कोशिक अपना उपर गया और वह अपने रास्ते पर साधना में थे, तो भगवान महावीर की साधना बारे वरस और छै मास की रही है, उस साधना कान में ब मोन बरत रखा, प्राए प्राए मोन और ध्यान में वो रहे थे, अब हमको यह जानना भी जरूरी है, कि भगवान महावीर के दर्शन क्या सिद्दान्त क्या है, और उन्हों की उप्योगिता क्या है, इसको हम जानकर ही भगवान महावीर के पारे में पूरी जानकारी प्रा अनव मरता है पर दरश्टिकोन और सत्य कभी नहीं मरता महावीर अमर है सतत प्रभास्वर है और इस दर्शन और शिदान्त की भूमीका पर एक प्रजवलित प्रदिप्त दीप की भांति बगवान महावीर है दर्शन और शिदान्त को लेकर अपनी तपिश्या में चल रहे थ है तो अब आदमी जब दुनिया के संसार के दुखों से उप जाता है तो वह सत्य की शास्वत खोज के अंदर निकल पड़ता है वहाँ पर इस सत्य शास्वत खोज में जो है और उपादे का जो ग्यान होता है जो मिमाशा होती है वही दर्शन बन जाता है जो जीता है यू युद्धन नाई के साथ, युग की समस्याओं का समाधान देता है, वही युग प्रान है, वही महवीर है. अब दर्षन की मिमासा बोदिक्ता का के अधार पड होती है. यूनान के प्रसिद दाशनिक प्लेटू अफ्लातू का एक प्रशिद वक्य है कि दर्शन का उद्भव बहुत आश्चेरिसे होता है बगवान महावीर ने दर्शन और शिद्दान्थ दिये दूसरा उनका महत्वपूर्ण सुत्र था आवशिक और अनावशिक का विवेक होना क्या आवशिक है और क्या अनावशिक है इसका विवेक होना बहुत जरूरी है बगवान महावीर का दर्शन किसी वर्ग जाती संप्रदाश से जुड़ा हुआ नहीं है बगवान महावीर के दर्शन में प्रतेक पित्ति को परमात्मा बनने की स्वाधीनिता दी गई है वो सब के हैं, सब का दर्शन है, उनका दर्शन है महावीर स्वामी की जो सिध्धान्त भी है, वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ जैन धरम से ही रिलेटेड है जो नौन वाइलिंस वो सिखाते हैं, जो सच बोलने की बात सिखाते हैं, जैसे चंड कोशिक का भी उन्होंने घमन तोड़ा था मतलब अपने ही एगो से आप उभर कर ऊपर आईए, अपने क्रोध पर नियंतरन रखिए ये केवल जैन धरम तक नहीं है, ये सबी के लिए सिखानत लागू होते हैं तो ऐसे सिखानतों के बारे में जैसे आप बोल रहे थे कि आप हमें बताईए कि उनकी वाणी में उन्होंने किस तरह से ऐसे सिखानत दिये हैं दुनिया को एसा ही वर्तमान में क्या है कि आज अनुबरत आंदोलन का पिच्चोतरमा वर्स अमरत मोसव के रूप में मनाये गया अनुवर्त आन्दोलन के परवर्ध थे आचारे स्री तुलसी और वरतमान में उन्होंने आचारे तुलसी ने नेतिक्ता के छोटे छोटे नियम, छोटे छोटे बरत बनाए जो कोई भी स्वंपरदाय उसे ग्रहन करके अपने जिवन को बदल सकता है पर्चार गां गां बस्ती बस्ती में कर रहे हैं औरा यात्रा के संकल्प भी करवाते हैं यह नहीं खारी प्रड़ना दिया उनको समझा करके यह नियम तुम लेओ यह संकल्प तुम करो तो यह आच्छारे महा फ्रमन जी अभी इस पर बहुत ज़्यादा कह रहे हैं और वैसे बगवान महावीर आज हमारे बीच नहीं है पर उनकी वानी हमार महावीर ने सब के प्रती मेत्री भाव रहने की प्रेणा दी वी सबसे मेत्री रखो किसे बेर ब्रोद मत रखो इसका एक पद्द्य कितना सुंदर है मेत्री भाव का अचरे तुलसी का मेत्री भाव है मारा सब से प्रती दिन बढ़ता जाए समता सह एस्तीत्व समनवय नीती सफलता पाए शुद शाद्य के लिए नियोजित मात्र शुद साधन हो सैयम मै जीवन हो नई तिकता की सुरसरिता में जन जन मन पावन हो मतलब मेत्री का व्यभार सब के साथ होना चाहिए ये भी एक नितिकता का और बगवान महावीर की वाने का सुत्र है कि एक धनी व्यक्ती रोड़ पर जा रहा था तो वहां पर सामने एक विकारी मिला और विकारी ने उसके आगे हाथ फिला दिये विकारी हाथ फिलाता है तो उस धनीमानी विक्ति के मन्न में आया कि इस विकारी को मुझे कुछ देना चाहिए अब उसने अपने जैब में हार डाला हार डाला तो जैब खाली कुछ भी नहीं क्यों कि वो गर्षें जल्दी-जल्दी में निकला था उसने कितनी अच्छी बात कही कि मित्र क्या करूं म मित्र हो लेकिन मेरे पास अभी तुमारे देने के लिए कुछ भी नहीं है उसने का बाबुजी आपने तो मुझे बहुत कुछ दे दिया आपने मित्र कहकर मेरी जोली बर दी मुझे पैसे देने वाले बहुत मिल जाएंगे लेकिन ये मित्र शब्द कहने वाला मित्रता करन वाला कोई भी नहीं मिलेगा एक भीकारी को मित्र कहना अपने बूत बड़ी बात मेरे साथ कर दी है तो एक मित्रता शब्द एक ऐसा होता है एक जबान ऐसी होती है बासा और बीरबल सभा में बेटे वेते सभा जुड़ी थी बासा ने सभा सदों से पूछा कि भई सबसे बीधा होता है इसे जिसको मनमी जो मिठाई की पसंद आई वह इसे बोलता गया अब वाश्चा को अभर सब जब बने खवान हे है तो उस ने बीरबल को आगे बुला कर का कि तूम सबसे मिठी बहुत साइबा को अपने गर पे बुलाया गर पे बुलाकर भोजन का निमंत्रन दिया और बहुत आ भगत की खुब आतिते स्वतकार किया इतने मिठे पक्वान बनाए इतने स्वाधिश्ट पक्वान वेगम साइबा बहुत खुश हुई जी खुब पेड़ बरकर खाना खाया भोज अब तो उस बेगम का खाया प्या हराम वो इतनी क्रोधित होके और बादसा के पास गई कहां पर भेज़ दिया आपने मुझे मेरा अपमान करने के लिए भेज़ा आपने वहां पर जी खोले इसे क्या बात हो गई तो बादसा भी परकुटी तनगी क्रोध में आ गया जी अ आप वो वीरबल वहां सभा में आया दूर से देखा कि बादसा बहुत क्रोधित है उसने का मेरा तो काम बन गया तो वहां बेट गया सभा में अब बादसा उससे बात भी नहीं कर रहा है तब वह इमत करके आगे बढ़ा आगे बढ़ा बेटकर बोला कि जहा अपना है समझ में आया आप से समय मांगया आपको मैंने परमान देतिया है मैंने पूरे साल की कमाई आज के दिन मैंने बोजन पे और बगत पे सतकार पे स्वागत पे खर्च कर दी लेकिन एक जवान ऐसी बोली सारा खाया पूया हराम हो गया तो वाणी ऐसी बोली है मन का आपा खोए और अब बगवान महावीर की वानी को यदि हम परिभाशित करते हैं उस वो भाशा दी जाए तो उसका फलित है कि किसी को दुख मत दो, किसी को उत्पीडन मत करो, किसी पर हुकूमत मत चला हो, किसी के मौलिक अधिकारों को मत छिनो, उनको हनन मत करो, लूट खशोट मत बचाओ. अब बगवान महावीर की एसी वानी, यदि आज हम देखते हैं कि धन की बडोतरी होती जा रही है, लेकिन उस अरजित धन के खर्च करने का कोई विवेक नहीं है, बगवान महावीर ने अपने अतिंद्रिय ग्यान के आलोक में अनेक सिद्धान्तों का प्रतिपादन किया, इस सिद्धान्तिक भूमिका को प्रयोग में लाते हुए उन्हाने पिछडी हुई नारी जाती का उद्धार किया, ये बगवान महावीर ने इकाम किया जो आज देखो नारी कितने आगे बढ़ रही है, नारी की आगे बगवान महावीर ने उनका उद्धार किया था, अपना उनका अपना एक अलेगी प्रतिष्ट थी वो जी तो बगवान महावीर का ये सिदान बहुत ही कारगर है आज जो चल रहा है हम देख रहे हैं नारी कितनी आगी बढ़ रही है जी तो बहु आद महावीर ने जो परिगरे की सिमा बताई आज परिगरे इतना बढ़ गय कि एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि बड़ी बड़ी अट्टा लिकाओं में रहने वाला व्यक्ति एसो आराम की जिंदगी जी रहा है दूसरे तरफ जोगी जोपड़ी में बैठा एक व्यक्ति कैसी गूजर अपनी जिंदगी उसर कर रहा है एक टाइम खाने की रोटी को उनक आकांक्षाएं आदमी की आकाश के समयान होती है उसका कोई पार पार नहीं है तो अपनी आकांक्षाओं को सिमित करो वगान महवीर की ये वानी येदी हम सोचें कि ये आज परिग्रह का विक्तिकत उपभोग बहुत बढ़ रहा है यूनान का राजा मिडास उसके मन में आ अनुद्वाश के ग्हाया और देवता स्वर मांगा कि मुझे देव ऐसी वरदान दे दिए मैं जिस को हाथ लगा हूँ सूना बंचाए तो देव ने का तथास तू आब वो जो भी चीज को हाथ लगाता हो सूना बन जाता अब उसकी बटिया प्यारी बिटिया औरी लगी तो रोटी को छुआ, पानी को सुआ, सब सोने के बन गए, अब वो भूक और प्यास से छट पढ़ाने लगा, उसने अब चिंतन किया कि मैंने गलत वर मांग लिया, गलत चिंतन विचार मेरे मन में आ गया, उसने देव को वापिस याद किया, देव से माफी मांगी, मु एक लालच केसी धनके प्रती होती है, उसको समझना बहुत जरूरी है, बगवान महावी ने अनेकांत का शिद्दांत दिया, अनेकांत, शादवात, दाशनिक छेतर में वे समराठ है, जिसके सामने आते ही, इर्शा, कलय, देश, अनुदारता, आधी दोस भैबित होकर दू भाग जाते हैं, तो हमारे को अनेकांत मैं जीवन जीना चाहिए, एक जंगल में बरक्ष के नीचे, कुछ पथिक बेटकर चर्चा कर रहे थे, एक पथिक बोला, कि मैं अभी उस रास्ते से आ रहा हूं, मैंने बरक्ष पर एक जानवर को देखा, वो लाल रंका था, इतने म बहुता है, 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 तो उसने कहा कि भाई बेकार में क्यों लड़ रहे हो, तुम दोनों सही हो, समग्रता की दृष्टिशे देखो, अनेकांत की दृष्टिशे देखो, उसको समझो, वो गिरगिट था, गिरगिट रंग बदलता रहता है, जब तुम उदर से आए हो, तो वो लाल रंग का होगा तो यह आपस का जगड़ा खतम करो, अनेकांत और समग्रतात की दृष्टिशे देखने से आपसी प्रेम भाव बना रहता है, आज कितना एह हितुक लड़याईयां परिवारां में होती है, सामझेश्य और समझोता नहीं रहा, अशांत वाता वरण, बच्चों पर क्या संस का रहते हैं, आज आप देख रहे हो हर परिवार में अशांती, जगड़ा, अकले, द्वेस, इनको शांत करने के लिए महावीर के सिद्धान और दर्शन को अपने जिवन में उपतारा जाए, तो बहुत कारगर सिद्ध हो सकते हैं, हमें महावीर वानी पर ध्यान देना चा बात तो सही है, बट देखने का नजरिया अलग है, हमें वो नजरिया समझना चाहिए, उसके प्रति, उसके लिए महावीर का अने का सिद्धान, तो हमें उससे समझने की भी कोशिश करनी चाहिए, कि हर इनसान का परस्पेक्टिफ सेम चीज़ के लिए अलग हो सकता है, इस ईक्णा आख शाय है अपनी, जहां ये आकांक शाय बढ़ती है, उसे पाने की इच्छा बहुत बढ़ती है, जब आमें नहीं मिलता तो कुरोध होता है, अशान्ती होती है, तो वो सारा साइकल वहीं से शुरू होता है, इसले सहीम का जीवन सुरू करो, शिमा करो, ये तो यह जो सिध्धांत आपने बताए, यह बहुत रेलेवेंट है आज की डेट में, आज की जो युवा-पीडी है, जैसे आप घरों में बता रहे हो, देश-विदेश में जो आज लडाईया हो रहे हैं, इतनी जो अशान्ति है लोगों में, यह आज के समय में बहुत रेलेवें आज हमने एंसा को कितना संख्षिप्त यानि सिमा कर दिया है किसी जीव को मारना हिंसा और नहीं मारना अहिंसा यहां तक हिंसा समप्त हो जाती है कितना सिमित दाइरा बना दिया है कि इस से विकास होने का अवकाश नहीं बचा है तो हमको मानसिक अहिंसा पर विश्टलेशन क करना चाहिए मानसिक अइंसा कैसे हो सकती है हम मानसिक अइंसा को अपने जिवन में उतारें तो इंसा मानसिक अइंसा ये दी होती है तो अइंसा एक बहुत उन्नत सामुदा एक मानसिक अइंसा होगी तो समाज में एक उन्नती और विकाश का रास्ता अपने अप खुल जाता ह जरूरत है हम मानसिक अइंसा को अपने जीवन में उतारें, तो मानसिक अइंसा बहुत जरूरी है, और अब भगवान महवीर का एक मयत्वपुन्ड सूत्र है, जो हमारे जीवन का सफलता का मयत्वपुन्ड सूत्र हो सकता है, विद्धायक दृष्टी कौन, विद्धायक द्रिष्टिकौन उसी के पास हो सकता है जो ध्यान की साधना करता है और जिस दे में अपने मन को पवित्र और शांत बनाया है अपने आत्मा को पवित्रता की और ले गया है और उसने जिसने ध्यान की मावीर की ध्यान की साधना को अपने जीवन में उता रहा है वो विदाइ जीवित, ध्यान की साधना को पुनर जीवित किया है, तो उस साधना में उसको और आगे बढ़ाया है अचारे महाप्रगे जी ने, अचारे महाप्रगे जी ने एक प्रेक्षा ध्यान की पद्दती को निरूपन किया, उना ने बहुंसे सास्त्रों की खोजबिन करके इस ध्या अब भी माविद की ध्यान साथ ना और अच्छारमाप्रगी की प्रेक्षा ध्यान पद दती आज यहां पर भी हैदराबाद में भी हम लोग हर पुलिश अकादमी में चाहे CRPF लेलो चाहे निशा लेलो चाहे आर्मी चाहे NFC बहुत पुलिश अकादमी में यह एपी इंडिया से गजटेड ओपिसर्स आते थे वहां पर हम बगवान महाविर की साधना पदती आचारे महाप्रगी जी की प्रेक्षा ध्यान की पदती उनका प्रयोग करवा के सब में बहुत बदलाव आए हैं आज भी वह उस प्रेक्षा ध्यान पदती को याद कर रही हैं कि ह हम में कैसे अनश्य की आदत थी वह हमारी छूट गई कैसे हमारे मन में अश्वांति थी क्रोध था उसमें हमारे को बहुत लाब हुआ हैं आज उसी प्रेक्षा ध्यान की पदती को में हम लोगे स्कुलों में भी जाते हैं कोलेजों में भी जाते हैं नेतिक्ता के साथ साथ अनुपर तांदोलन के साथ इस प्रेक्षा ध्यान की पद्यति का भी परियोग करवाते हैं इससे क्या है emotional development भावात्वक्षुद्धी कैसे होती है बत्षों की कैसे उनको उससे उबारा जाए क्रोध से वो भी परियोग करवाके उनको वो भी हम सिखाते हैं यह जो पद्यति ह को उतारने की कोशिश करें या करने की कगर कोशिश करें तो एक छोटी सी कोई ऐसी चीज आप हमारी audience को आज बता सकते हैं ऐसे तो देखिए ध्यानपति बहुत बड़ी है ध्यान पद्दति बहुत बड़ी है इसमें तेरह तो चेतने केंद्र है अच्छा सुरू में बोले प्रजर सरगे और वहार भी मतलब हर लेशा ध्यान है रंगों का ध्यान ए बहुत ध्यान इसमें तो धीरे-धीरे की आजता है में तो आप ऐक जोटी सी महा प्राण दोनी की मैंने बताया था कि किसले हम Dhani ऑने करें जिससे हमारे जो ग्यान केंदर, चोटी का केंदर, उस पर एक अलगी वाइब्रेशन होते हैं, उससे हमारे सारे मस्तिश्क के सारे निवरन्स एक्टिवेट होते हैं, जो सुप्त शक्ति हमारी सोई हुई है, उस जागरत होती है, और हमारा मेमोरी पावर उससे बढ़ता है, दूसरी एक है कि देरक स्वांस परीक्षा, आप पांस सेकंड में स्वांस को भिटर लीजिए, ध्यान रहे, पेट के मांस प्रेश्या हुई है, पैट लिखे फुले, और फिर पांस सेकंड उसको अंदर रोकिये, मैं आप को प्रियों करके बताती हूँ, और फिर आप किजिए इसको बाहर निकाले बाहर निकाले फिर पांच सेकेंड, फिर फिर बाहर रोकिए ऑль फिर रोक करके फिर अंदर लीजिए dirig को बाहर निकाले 2-3 वह पहले की जो हई सीधिलता वह सेसी स्रेट को उस में भुट समय लगेगा जी तो आप इतना सा कर लीजिए आंके बंद करके गहरा लंबा 105 सेकेंड के अंदर भीतर मिलें, अब 5 सेकेंड अंदर रोकें, वापिस रेशन करें, पांच सेकेंड बाहर रोकें, उन्हें बिचर लीजे, फिर पांच सेकेंड रोकें, फिर उसका रेशन कीजे, और बाहर उसे, रोकें, बहुत अच्छा लगता है जब आप गहरी सांस लेते हो, एक खिरता, एक शीतलता, जब आप अपने श्वास पे भी आप फोकस करते हो, तो यह नहीं बोल रही हो कि खास तोर से जैन धरम में ही यह रेलेवेंट है, आज हमारी ओडियोंस जो यह देख रही है, यह एक तरीका है, आप अपने आप से जब जुड़ेंगे, अपनी श्वास के द्वारा, तो अपने अंदर जो शीतलता आएगी, यह महवीर स्वामी की वानी है, यह वह बताते हैं कि एक मूल कारण है, जब आप अपने आप से जब जुड़ते हैं, अपने अंदर वो स्थिरता औ कराते हैं तब जो ये आपके दुर्भाव होते हैं जैसे की वाइलन्स हो गया, क्रोध हो गया, अहंकार हो गया, ये सब से लड़ने में और आपको एक बहतर इंसान बनाने में, बन की एक आगरता, इसमें आपको एक बहतर इंसान बनाने की एक कोशिश करता है, ये है महावीर स्वामी की वारी आज हम बात कर रहे हैं निर्मला बैजी से जो हमें बता रही है कि किस तरह से श्वास के इस माध्यम से महाविय स्वामी की इस वारी को अपने अंदर समा लेने की इस कोशिश को वो पूरी दुनिया तक ले जाने की कोशिश कर रही है कही मत जाईएगा दूर्दर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली में आज हम बात कर रहे हैं निर्मल अबेद जी से जो महवीर जैनती के इस पावन अफसर पर हमें महवीर स्वामी की वानी से रूबरू करा रही है हमें ये बता रही है कि किस तरह से महवीर स्वामी की जो वानी है उनके जो आदर्श है उन्हें हमें हमें जीवन में उतार कर कैसे अपना जीवन सार्थक, सुन्दर, नियमित बनाना चाहिए शांती पूर्वक बिना अंकार के बिना अकांगशाओं के एक सयम भरे जीवन में अपना जीवन व्यतीत करकर किस तरह से एक बहतर समाज, बच्चों को अच्छे वैल्यूस और एक सुख शांती पूर्वक घर के माहौल में रहने की कोशिश करनी चाहिए निर्मला जी हम आपसे बात कर रहे थे महावीर स्वामी के बारे में ये जो पावन अफसर है महावीर जैनती जिसके कारण आज हम आपसे जुड़ रहे हैं हमें ये पताईए कि जैनियों के लिए ये कितना बड़ा अवसर है किस तरह से हम आज खास तौर पर महावीर स्वामी को भगवान महावीर को याद करते हैं उनकी भक्ती में लीन होने की कोशिश करते हैं तो इस इस दिन क्या होता है भगवान महावीर जनम बी बड़े दूम-धामसे हुआ था तो इसको फूड़ा दूम-धामसे में अना चाहिए तो वह भगवान की साधना की दिरिश्टी से देख़ें तो उनहोंने ध्यान बहुत भोग पक्या दुश और भी निकलते हैं, सब तरह से होते हैं, साद उसां दुपवास भी रखते हैं, क्योंकि बंगवान माविर को जो सादना में यही उनको स्रद्दान जिली है, उनकी भक्ती स्रद्दा होती है, तो अभी ऐसा है कि अब प्रेक्षा ध्यान के बार में मैंने आपको बता ह प्रेक्षा ध्यान के पांच सूत्र है, पांच उपसंबदाए हैं, इसमें एक है भावक्रिया, प्रतिक्रियावीर्ती, मेत्री, मिताहार, उमित भाशन, यह पांचों ही अहिंसा के प्रियोग है, जिसके जीवन में अहिंसा होती है, उसी के जीवन में मेत्री की भाना होती है और जो मेत्री पूरक जिता है वो ही अनिसा को अपना सकता है अब इन पांचों का अविश्टेशन करूं तो बहुत समय लगेगा मैं आपको संक्षित में ही बताती हूं कि जब ध्यान शुरू किया जाता है तो इन पांच उप्षमदाओं को ग्रेंड किया जाता है उसके अपाद ध्यान की प्रिकरिया सुरू होती है तो आप एक मतलब बगवान महावीर का एक ऐसा ध्यान का सिद्दान तो वह इदिए हम अपने जीवन में उतारें तो बहुत कुछ अपने आप में सीख सकते हैं जी और ऐसे देखें तो बगवान की महावीर की वानी का एक फलि यह भी है कि जेशे देखें उनके सिदान को केसे अपनाय जाए एक व्यक्षिनी लाल्टेन जलाई दूसरा व्यक्ति आया उसके ठोकर लगाई लाल्टेन लुडग गई उसका कांच फूट गया अंधेरा हो गया ऐसी लाल्टेन जलाने से क्या फाइदा जब व्यक्ति के प परकास भी है देपक का परकास भी है विजली का परकास भी है सूररोज और चांद का परकास भी है लेकिन जब एक आख ही नहीं है तो सब अंधकार है वो परकास कोई काम के नहीं है इसी तरह यदि हम अपने वित्री चेतना को जागरित करते हैं तब इन सिद्धान्तों को में उता सकते हैं यदि वित्र की चेतना नहीं जागरित होती तो फिर चाहे मावीर का सिद्धान्त हो चाहे कृष्ण अबुद्ध का सिद्धान्त हो कोई भी सिद्धान्त हमारे लिए कारगर सिद्धनी होता और यदि इन सिद्धान्तों पर व्यक्ति चलता है तो बहुत अपने आप में एक विक्षित देश, विक्षित समाज और विक्षित राष्टर बन सकते हैं, आवशकता है अपनी वितरी चेतना को जगाएं, और जो ध्यान करता है, ध्यान में तीन चीजों का विकास होना चाहिए, चेतना का विकास हो, आनंद का विकास हो, और शक्ति का व जिन्दगी केवलन जीने का बहाना, जिन्दगी केवलन शिंदूर है पूरव दिशा का, जिन्दगी का काम है सूरज उगाना, जिन्दगी केवलन जीने का बहाना, जिन्दगी केवलन सांसों का खजाना, जिन्दगी शिंदूर है पूरव दिशा का, जिन्दगी का काम है सू को पोज़ कैसे हो गए जायी. राजचा की तीन राज्कुमार थे, तीनों को राजचा ने बुला कर सौ रुपए दिये तीनों को, बही मैंने सोризूरुपए दे दिये, तुम इन स सौ रुपईयां से घंडर्यां रुपी से अपने मेल को अपने कबरों को भरो। अब पहले राजकुमार ने सोचा कि भई 100 रुप्य से क्या बरूंगा, जुवा खे लेता हूं, रुप्या आएंगे और मेल बढ़ दूगा, अब जुवे के अंदर 100 रुप्या हार गया, दूसरे ने सोचा कि 100 रुप्य में क्या हो सकता है, कूडा क्रकेड घास पूस बर लि अगर बती जलाई, पूरा कमरा सुगंद से भर गया, तो हम भी अपने जीवन को महवीर के सिद्दांतों से प्रकाशित और सुगंदित बनाएं, तभी ये महवीर जैनती मनाने की सार्थक्ता सिद्ध होती है, तो हमारे को चाहिए कि कम से कम प्रतिवर्ष एक-एक महवीर क एक-एक संकल्प भी अपने जीवन में उतारते हैं, तो एक बहुत बड़ी बात हो जाती है, अब महवीर को जीना अलग बात है, महवीर को मानना अलग बात है, महवीर को जानना अलग बात है, सबसे बड़ी बात है महवीर को जीना, अपने जीवन में महवीर को जीओ, तब तुम सोशल वर्क भी करते हैं तुम किस तरह अपने जीवन को बदल सकते हो खाली वाशन देखर नहीं कुछ परयोग भी करते थे, ट्याद की आब के, जिससें तुम लोग में इसमें कुछ चेंजींग आ सके, वो भी बहुत खुछ होते थे, बहुत अच्छा ज्यान से सुनते हैं बहुत अच्छा लाब उटाते थे तो आप colleges और schools वगरा में भी जाके बच्चों से बात करती हैं उन्हें भी माविय स्वामी की बारी से रूबरू कराती हैं तो इसके बारे में भी हमें बताईए कि किस तरह से ये ये वाला प्रयोग आ जाना, colleges जाना क्योंकि बच्चे एक सही एज में हैं अगर आप उनी से इस एज में अगर बात करने लगे और अभी से उन्हें ये सब बताने लगे तो बहुत बहुत अच्छा बीज बो रही हैं आप तो ये किस तरह से स्टार्ट हुआ और किस तरह से आज ये आपकी जर्न सब भी मुझे अच्छा रिस्पोंस देती हैं वो भी कहते हैं आप अच्छी बात बताते हो हमको भी अच्छा लगता है थ्वड़ा समय दो भलें बेले को मैं सोचते हूं इतने बच्चों में शेहदी पांच बच्चे भी अच्छे बन गए तो मुझे बहुत लाब होता है मैं मेरा अपना समय इसी में लगाना चाहती हूं तो वो लोग भी बहुत खुश होते हैं तो एक प्रिंसिपल में ने तो मेडम ने यहां तक कह दिया कि आपको सामान भी देते हो यह भी देते हो मुझे यह बहुत अच्छा लगा है और बच्चों को कितनी एच्छिक्षा बच्चों के साथ साथ बड़ों पे इस बात का इंप्रेशन पड़ रहा है यह बहुत अच्छी बात है तो आपने अपने जीवन में एक जैल परिवार से आप रिष्टा रखती है आप वहीं पर पली बड़ी है आपने बच्पन से महावीर स्वामी की वानी सुनी है बट आपको भगवान महावीर का आशिरवाद है कि आप उनकी वानी को हजारों तक लेके जा रही है तो यह अपने आप में बहुत बड़ी ब्लेसिंग है भगवान की आप पे तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि जैन धरम से यह जो व चाहे वो ध्यान के माध्यम से हो चाहे वो किसी विकलांग की मदद करने से हो जिस भी तरह से आप जुड़कर इस इस मोर्चे को अगर आगे ले जाना चाहती है जहां पर भी आप एक इंपक्ट क्रियेट करने की कोशिश कर रही हैं अगर वो सफल हो तो हम एक बहुत बहु आज देख पाएंगे आगे जाकर तो दूरदर्शन यादगीरी आपके इस कोशिश को अगनॉलेज करता है अप्रीशियेट करता है और होप करता है कि आप आगे भी अपना ये कार इसी तरह से पैशनेटली कंटिन्यू करें महावी स्वामी की इस वानी से जो आज आपने ह हमें ग्यात कराया है नॉन वाइलिंस हो क्रोद को कंट्रोल में रखना हो अपनी अकांगशाओं को कंट्रोल में रखना हो बेसिकली किसी भी तरह से आप अपने आप से जुड़कर एक बहतर इंसान बनने की जो कोशिश करें किसी भी माध्यम से ताकि आपका घर पीसफुल हो आप एजन इंसान पीसफुल रहे और समाज में देश में पूरे विश्व में आप एक अच्छा समाज बनाने की जो कोशिश करें उसका एक बहुत खुबसूरत उधारन आज निर्मला जी ने हमें बताया तो मावीर जैनती के इस उत्सव पर इस पावन पर्व पर दूर इसलिए कि वे सत्य के आरादक थे, व्यक्याता थे, प्रवक्ता थे, खाली वानी नहीं वो आरादक भी थे, प्रवक्ता भी थे, व्यक्याता था भी, तो इसलिए मावीर को हम किसी एक दाएरे में नहीं बान सकते, उनका व्यक्तित तो बहुत विराड था, तो मावीर के इतियास पूरुस है, महावीर साम में के विश्वास पूरुस है, क्यों बांदे ही हम देशकाल की सीमा में महावीर सत्य के प्रकाश पूरुस है, तो एक सत्य और इमान धरी भी बच्चों में आनी चाहिए, आज आप देखिए बच्चों में, वो तो बच्चें कुछ समझ बदलना अपने हाथ पे नहीं हूँ एक बात ये भी है कि सारे समाच को बदलना की कोशिश तो करती रहनी चाहिए बट सबसे ज्यादा आसान है अपने आपको बदलना और ये उमीद भी नहीं रखना कि मेरे सिर्फ बोलने से सारा समाच बदल जाएगा हमें खुद के लिए सा महा से कोई और बदले तो ऐसे हम एक पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं महावीर जैनती के इस पावन अफसर पर हम चाहते हैं कि उनकी वाड़ी हजारों तक पहुँचे लाखों तक पहुँचे और हर इंसान अपने अंदर एक छोटा सा बदलाव लाने की जरूर ये मैं भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद गयापित करती हूँ और आपने इतना अच्छा इसको बनाया और अच्छे प्रशन आपने पुछे अमरे को भी दूरदर्शन का भी बहुत अभार गयापित करती हूँ कि मुझे ऐसा मोक़व और बार बार देते रहें और आगे मे चलती रहूँ और महवीर्वानि का और अपने जीवन में वतारते हुए दूसरों को भी ये समझाने का प्रयास करती रहूँ तो दूरदर्शन वालों के प्रती भी हारतिक करतक गयता गयापित करती हूँ और आपके प्रती भी ओम अरहम जै विख्षु जै तुलसी जै माह आपनेगे जै महासरवण जी दूरदशन यादगीरी पे हमारे साथ जुड़े रहिए हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस प्रस्तुती में आज हम बात कर रहे थे निर्मला जी से जो हमें बता रही थी महावीर स्वामी के बारे में महावीर स्वामी की खुबसूरत वानी के ब प्रोग्राम देखिए इसके बारे में सोचिए और महावीर जैनती बहुत धाम से बनाईए तब तक के लिए मैं आप से विदा लेती हूँ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद